दोस्तों, अमेरिका से सिखों के लिए एक बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आई है। ये खबर क्या है, इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। Brics सम्मेलन के अंदर क्या सिखों का चर्चा हो सकता है, इसके बारे में भी इस वीडियो के अंदर आपको जानकारी दी जाएगी। आज के समय के अंदर सिखों के अलाइज कौन से हैं, सिखों को किसका साथ देना चाहिए, सिखों का साथ कौन दे रहा है, इसके बारे में भी इस वीडियो के अंदर जानकारी साझी की जाएगी। पिछले समय के अंदर लॉरेंस बिश्नोई की जेल से इंटरव्यू करवाई गई थी, इसके बारे में भी इस वीडियो के अंदर आपको जानकारी दी जाएगी। भारत के उपराष्ट्रपति जी ने विदेश जाने वाले लोगों के ऊपर एक बड़ा बयान दिया था, इसके बारे में भी एक और नई जानकारी निकलकर सामने आई है, वो भी इस वीडियो के अंदर आपको दी जाएगी। बहुत सारी ऐसी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपके साथ साझी की जाएगी। यदि आपने हमारे इस channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। यही हमारी विनती है कि वीडियो को जरा भी स्किप मत करना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर बहुत सारी ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के साथ साझी की जाएगी। पिछले समय के अंदर Brics सम्मेलन हुआ, जहां पर पांच देशों ने एक नई करेंसी लागू की है, इसके बारे में और डी डॉलराइजेशन के बारे में भी इस वीडियो के अंदर जानकारी साझी की जाएगी। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। दोस्तों, पिछले समय के अंदर, पिछले हफ्ते के अंदर अमेरिका की पार्लियामेंट के अंदर सिखों को लेकर एक नया बिल वहां की पार्लियामेंट के अंदर पेश किया गया है। इस बिल को सिख जेनोसाइड बिल का नाम वहां पर दिया गया है। यहाँ पर हमने एक और वीडियो साझा किया था जहां पर हमने बताया था कि इंग्लैंड की पार्लियामेंट के अंदर भी सिख जेनोसाइड नाम से एक बिल पेश कर दिया गया है और अब वही जो बिल है इस समय अमेरिका की पार्लियामेंट के अंदर पहुंच चुका है। आने वाले समय के अंदर जो फाइव आई संगठन है, फाइव आई देश है, जिसके अंदर न्यूजीलैंड आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है, इंग्लैंड आता है और कनाडा और अमेरिका, ये पांच देश आते हैं। इन पांचों देशों के अंदर ये जो बिल है इसको सिख जेनोसाइड नाम से पेश किया जाएगा और इसके बाद अलग-अलग देशों के अंदर भी इसको लागू करवाया जाएगा। अब इसको लागू क्यों करवाया जा रहा है ये भी सुन लीजिए। दोस्तों, हमारे भारत देश के अंदर उन्नीस सौ चौरासी का जो सिख कत्लेआम हुआ था, इसको भारत के अंदर आज तक न्याय नहीं मिला है। भारत के अंदर जितने भी दोषी थे, जिन लोगों का कांग्रेस पार्टी के साथ संबंध हो या किसी राजनीतिक पार्टी से संबंध ना भी हो, उन सभी को कहीं ना कहीं पिछले समय के अंदर रिहाई दे दी गई है, इन लोगों को रिहा कर दिया गया है। इन केसों को केवल दंगे बताकर इनको दबा दिया गया, बंद कर दिया गया। उन्नीस सौ चौरासी के अंदर जो कत्लेआम हुआ था, पूरे देश के अंदर सभी को पता है कि ये केवल एक तरफा कत्लेआम था। ऐसे के अंदर जो गवर्नमेंट है, स्टेट है, एजेंसियां हैं, इन्होंने सिखों के ऊपर सबसे ज्यादा उस समय टॉर्चर किया था और जिन जिन लोगों के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए थी, इन लोगों के ऊपर कोई भी कार्रवाई पिछले समय के अंदर नहीं हुई। भाजपा ने सरकार बनाने से पहले कहा था कि भी वो लोग हैं जिन लोगों ने उन्नीस सौ चौरासी का सिख कत्लेआम करवाया था, तो हम उन सभी को पकड़कर जेल के अंदर बंद करेंगे, लेकिन भाजपा सरकार भी इसके अंदर नाकामयाब रही है। उन्नीस सौ चौरासी के अंदर भारत के अंदर सिखों के घर बारों को जला दिया गया, बहु बेटियों की इज्जत लूटी गई और आज तक ये जो केस है, इन केसों के अंदर भारत के अंदर सिखों को इंसाफ नहीं मिला है। और इन्हीं केसों के अंदर जो जो लोग दोषी थे, उन दोषियों को आज के समय के अंदर अदालतों ने रिहा कर दिया है या उनको बरी कर दिया है, या अभी तक उनके ऊपर जो चार्जेस लगे हैं आज तक वो साबित ही नहीं हुए हैं। अब पूरे देश के अंदर केवल यहाँ पर सिखों का कत्लेआम उन्नीस सौ के अंदर किया गया था, किसी भी और कम्युनिटी को निशाना नहीं बनाया गया था और इसीलिए हमारे देश के अंदर इसको केवल उन्नीस सौ चौरासी दंगा पीड़ित कहकर दबा दिया जाता है। इसी मामले को विदेशों के अंदर सिख संगठनों ने, सिख जथेबंदियों ने उठाया और उसके बाद वहां की पार्लियामेंट के अंदर इसको सिख जेनोसाइड, सिख कत्लेआम का नाम दिया गया। हमारे देश के अंदर भी इसी के ऊपर सिख कत्लेआम नाम से एक बिल पास होना चाहिए और जिसके अंदर जो जो दोषी थे उन सभी दोषियों को चौक के ऊपर खड़ा करके फांसी की सजा होनी चाहिए। हम तो ऐसे ही उम्मीद करते हैं। अब इसी के साथ हम अगली खबर की बात करते हैं। दोस्तों, पिछले समय के अंदर हम सभी ने देख लिया भारत अमेरिका का विवाद एक नए सिरे के ऊपर पहुंच चुका है। भारत और कनाडा का विवाद भी एक नए सिरे के ऊपर पहुंच चुका है। अब अमेरिका ने भारत के ऊपर इल्जाम लगाए कि भारत डी डॉलराइजेशन करने की कोशिश कर रहा है। तो अमेरिका ने भारत के ऊपर डी डॉलराइजेशन के इल्जाम क्यों लगाए, अब ये सुनिए। पिछले समय के अंदर आप सभी लोगों ने Brics सम्मेलन का नाम सुना होगा। इस Brics सम्मेलन के अंदर Bharat, Russia, China, Brazil, Iran, इन देशों ने मिलकर एक नई करेंसी यहाँ पर स्थापित की है। पूरे एशिया के अंदर व्यापार करने के लिए इन्होंने कहा है कि हम इस करेंसी का उपयोग करेंगे। इस करेंसी को डॉलर के विपरीत यहाँ पर लागू किया जा रहा है, क्योंकि आज के समय के अंदर आप देखते हैं अमेरिका जिस भी किसी देश के ऊपर प्रतिबंध लगाता है तो उस देश की जो अर्थव्यवस्था है कहीं ना कहीं खराब होने लग जाती है कि यदि पूरी दुनिया के अंदर केवल डॉलर ही होगा तो डॉलर ही पूरी दुनिया के ऊपर राज करेगा, लेकिन उसको सामने से टकराव देने वाली कोई और करेंसी भी होनी चाहिए और उसी तरीके से आज के समय के अंदर ब्रिक करेंसी को यहां पर लागू किया है। लेकिन ये जो अभी तक ऑफिशियल रूप से लागू नहीं हुई है, इसको केवल अभी टेस्टिंग फेज के अंदर ही चालू किया जा रहा है। ब्रिक करेंसी की शुरुआत हुई थी, जिस समय इसको शुरू किया गया, इसका जन्म हुआ तो उस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी रशिया के साथ, चाइना के साथ वहां पर मौजूद थे और इन सभी देशों ने मिलकर इस करेंसी को शुरू किया था। पिछले 15-20 सालों से लगातार इसकी जो प्लानिंग थी वो चल रही थी और आज के समय के अंदर इसको स्पष्ट रूप से सामने लाया गया, जिस समय अमेरिका, कनाडा या कहें यूरोप के देश बार-बार दूसरे देशों के ऊपर सैंक्शन लगा देते हैं। आज के समय आप देख रहे हैं इजराइल और ईरान का युद्ध चल रहा है। अब अमेरिका इस युद्ध के अंदर सामने आता है तो अमेरिका ईरान के ऊपर भी सैंक्शन लगा सकता है। देखो तो जो सबसे ज्यादा व्यापार होता है वो केवल डॉलर वाली करेंसी के अंदर होता है। अगर डॉलर ही पूरी दुनिया के अंदर चलेगा, सभी देशों के अंदर चलेगा, तो उसके अंदर अमेरिका सबसे ज्यादा मजबूत होता है। अब केवल यहाँ पर एक देश मजबूत ना हो और यहाँ पर एशिया के अलग-अलग देश भी मजबूत हो, भारत की अर्थव्यवस्था भी मजबूत हो। इसीलिए इन चीजों को सामने रखते हुए पिछले समय के अंदर धीरे-धीरे इस करेंसी को चालू किया जा रहा है, ब्रिक करेंसी को यहाँ पर लाया गया है। तो जानकारी की तरफ बढ़ते हैं, जो इस हफ्ते की सबसे बड़ी जानकारी यहाँ पर निकलकर सामने आती है। लॉरेंस बिश्नोई गैंगस्टर का इंटरव्यू पंजाब की जेल के अंदर किया गया था। जब लॉरेंस बिश्नोई गैंगस्टर का इंटरव्यू पंजाब की जेल के अंदर किया गया था तो यहाँ पर पुलिस से सवाल जवाब किए गए कि कौन सी जेल के अंदर लॉरेंस बिश्नोई का जो इंटरव्यू वो हुआ था। यहाँ पर जो पुलिस प्रशासन है, पंजाब के डीजीपी गौरव यादव है, ये भी पिछले समय के अंदर मना कर देते हैं कि पंजाब की किसी भी जेल के अंदर ऐसा इंटरव्यू नहीं हुआ है।
लेकिन पिछले एक हफ्ते के अंदर आप सभी लोगों ने मीडिया के अंदर खबर सुनी होगी, इसी केस के अंदर सात से अधिक पुलिस कर्मियों को यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया है, क्योंकि खरड़ के पास बताया गया कि किसी जेल के अंदर या किसी ऐसे स्थान के ऊपर ये जो इंटरव्यू हुआ था, पर पंजाब सरकार ने यहाँ पर पुलिस के ऊपर एक्शन लिया है और पुलिस के उन अधिकारियों को निलंबित कर दिया है जो उस समय ड्यूटी के ऊपर थे या जिनकी निगरानी के अंदर लॉरेंस बिश्नोई का वह इंटरव्यू किया गया था। अब इसी मामले के साथ अगली खबर मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, भारत के उपराष्ट्रपति जी को, जगदीप धनखड़ जी को आप सभी लोग जानते हैं। पिछले समय के अंदर भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने एक बयान दिया था। इस बयान के अंदर उन्होंने कहा था, जो विदेशों के अंदर जा रहे हैं और विदेशों के अंदर पैसा लुटा रहे हैं, हमारे देश की अर्थव्यवस्था को इनको मजबूत करना चाहिए। इनके कहने का ये मतलब था कि, लेकिन इसका एक हिडन एंगल मैं आपको बताता हूं। जगदीप धनखड़ जी है, इनकी बेटी स्वयं विदेश से पढ़कर आई है। अब इनकी बेटी विदेश से पढ़कर आ रही है और दूसरों के बच्चों को ये विदेश जाने से रोक रोक रहे हैं, तो ये कैसा इंसाफ है, किस प्रकार से ये इंसाफ है। अच्छा, मैंने कल कम्युनिटी पोस्ट के अंदर आप सभी के साथ एक पोस्ट साझी की थी जहां पर करण जौहर को राष्ट्रपति सम्मान के द्वारा सम्मानित किया जा रहा था। इसने देश के लिए कौन सी सेवाएं दी है जिसके लिए करण जौहर को सम्मानित किया गया है। अब यहीं पर हम अगली जानकारी आपको बताते हैं जो पंजाब के साथ, सिखों के साथ, पंजाबियों की नौकरियों के साथ जुड़ी हुई है। दोस्तों, जो लोग डंकी लगाकर अमेरिका गए हुए थे उन लोगों को अमेरिका के द्वारा वापस डिपोर्ट किया गया है। डंकी लगाने वाले पंजाबी हो, हिंदू हो, मतलब जितने भी इंडियंस थे, इन सभी को अमेरिका ने वापस डिपोर्ट कर दिया है। अभी एक प्लेन आया है और इसके बाद दो तीन प्लेन और वहां से भरकर आने वाले। आखिर हमारे लोगों को डंकी क्यों लगानी पड़ती है? और इसी के साथ हमारी जो आखिरी खबर है वो संबंधित है। जो लोग पंजाब के रहने वाले, पंजाब के मुंडले लोग हैं, जिसके अंदर हिंदू आते हैं, सिख आते हैं, मुसलमान आते हैं, इन सभी को पंजाब के अंदर सबसे कम रोजगार मिलता है। पंजाबी लोग यहाँ पर पढ़ लिखकर, डिग्रियां लेकर कंपनी के अंदर जाते हैं, फैक्ट्री के अंदर जॉब करने के लिए जाते हैं, उनको आठ से लेकर दस हजार, बारह हजार तक अधिक से अधिक सैलरी मिलती है। लेकिन वहीं पर बिना किसी डिग्री डिप्लोमे के जो बिहारी आते हैं, जिन्होंने पांचवी पास भी नहीं होते हैं, इनको बीस बीस हजार, पच्चीस पच्चीस हजार सैलरी फैक्ट्री के अंदर दी जाती है। यही सबसे बड़ा कारण है आज हमारे यहाँ पर बेरोजगारी का। जितने भी बिहारी हैं वो अपने बिहारियों को पंजाब के अंदर इनवाइट कर रहे हैं और उनको नौकरियों के ऊपर रखते हैं। मामले को किस प्रकार से सॉल्व किया जा सकता है, कमेंट सेक्शन के अंदर इसके बारे में अपनी राय जरूर देना। दोस्तों, ये थी आज के वीडियो के अंदर सिखों के साथ, जियो पॉलिटिक्स के साथ जुड़ी हुई सिखों की कुछ बड़ी खबरें जो आप सभी के साथ मैं साझी करना चाहता था। मिलेंगे नए वीडियो के अंदर। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।